संसत के बज़ट सत्र के दूसरे चरण की शुरुआत आज से हो गई है लोकसभा की कारवाही दिवंगत संसदों को श्रधांजली देने के साथ शुरू हुई इसके बाद कारवाही दो बज़े तक के लिए इस सगित कर दी गई वही राजसभा में दिल्ली हिंसा को लेकर जमकर हंगामा हुआ कॉंग्रेस सांसद गुलाम नभी आजाद ने कहा कि तीन दिन दिल्ली में हिंसा हुई सरकार सोती रही और कोई कारवाही नहीं हुई हंगामे के बाद रौारे सभा की कारवाही भी दो बजे तक के लिए सगित कर दी गई माना जा रहा है कि इस सेशन में विपक्ष की ओर से सरकार को कई मुद्धों पर घेरने की कोशिश की जा सकती है दिल्ली हिंसा और नाविक्ता संचोधन कारून जैसे मुद्धों को लेकर हंगामा देखने को मिल सकता है वही इन दोनों मामलों में विपक्ष का निशाना ग्रह मंतुरिया में शाह पर रहेगा एक ओर जहां विपक्षी दलों ने सदन में सरकार को घेरने की तयारी की है तो वहीं दूसरी ओर सरकार भी विपक्ष को जवाब देने को तयार है हाला कि कॉंग्रिस संसद में दिल्ली हिंसा का मामला उठाने का मन बना चुकी है और इसके साथ ही कॉंग्रिस इस मामले में कथे तोर पर दिल्ली पुलिस की नाकामी को जिम्मधा ठहराते हुए ग्रह मंतरी अमिशाह से इस सिफ़ा भी मांग सकती है झाल जाओ।